ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये तस्वीरें बांग्लादेश की हैं। बांग्लादेश में हिंसा फैली हुई है। प्रदर्शनकारी सीधे प्रधानमंत्री के आवास में घुस गए और आवास की तस्वीरें भी आप देख सकते हैं। ऐसी हिंसा मची कि देश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने पहले पद छोड़ा और उसके बाद हेलीकॉप्टर के जरिए देश छोड़ दिया। सेना ने वहां पर पूरा मामला संभाल लिया, यानी कि सेना ने सरकार संभाल लिया है और एक तरीके से सेना के कंट्रोल में अब सरकार है। लेकिन शेख हसीना जब उड़ी बांग्लादेश से तो सीधा पहुंची वो उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में। जी हाँ, हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि आखिर शेख हसीना गाजियाबाद क्यों पहुंची। तो आपको बता दें कि बांग्लादेश की पूर्व प्रधानमंत्री, क्योंकि अब वो इस्तीफा दे चुकी है शेख हसीना, जब वो बांग्लादेश से जान बचाकर निकली तो वो सीधा भारत का रुख किया और भारत का रुख करते हुए उन्होंने उनका जो एक खास जहाज है वो लैंड करता है हिंडन एयरबेस में, जो यूपी के गाजियाबाद में है। इसका इस्तेमाल सैन्य हवाई अड्डे के तौर पर होता है। तो सूत्रों की माने तो कुछ, अ, वायुसेना के अधिकारी उनसे मुलाकात की, उनका स्वागत भी किया और सूत्रों की माने तो NSA अजीत डोभाल भी इस हवाई अड्डे पर उनसे मिलने पहुंचे। और जब हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं तब भी शेख हसीना गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस पर ही मौजूद हैं। पीटीआई भाषा के रिपोर्ट के मुताबिक शेख हसीना सिर्फ भारत में रुकी हैं शरण के लिए नहीं, बल्कि वो अपने, अ, प्लेन को या यहाँ से जाने के लिए कहीं कोई नए साधन का इंतज़ार कर रही हैं। उसके बाद वो यहाँ से उड़ान भरेंगी लंदन में। दरअसल लंदन में उनका एक घर है और वो वहाँ पर जाकर रह सकती हैं, यानी कि बांग्लादेश छोड़ने के बाद वो लंदन में शरण ले सकती हैं। आपको बता दें कि इससे पहले बांग्लादेश में एक बार और ऐसी स्थिति बनी थी, तब शेख हसीना के पिता का इसी तरीके के हिंसा में निधन हो गया था, उनके पूरे परिवार की का निधन हो गया था। शेख हसीना और उनकी बहन चूंकि उस वक्त जर्मनी में थी, इसलिए वो जिंदा बच गई थी। और अब शेख हसीना ने इस हिंसा के बाद देश को छोड़ा। आपको बता दें कि बांग्लादेश में लंबे समय से विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। वहां पर आरक्षण के मुद्दे पर, जो कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, अ, के आरक्षण है, जिन्होंने बांग्लादेश को आज़ाद किया था, जो बांग्लादेश मुक्ति वाहिनी के लोग थे, उनको आरक्षण दिए जाने का विरोध हो रहा था। और इस विरोध में बात यहाँ तक पहुँच गई कि प्रदर्शन सड़क से सीधा प्रधानमंत्री आवास तक पहुँच गया और इतनी हिंसा हुई कि जानकारी के मुताबिक 300 लोगों की मौत इस हिंसा में हो चुकी है। शेख हसीना के खिलाफ इतना विरोध हुआ कि उन्हें न सिर्फ सत्ता छोड़नी पड़ी बल्कि देश भी छोड़ना पड़ा। फिलहाल वो यूपी के गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस में मौजूद हैं जब हम ये वीडियो कर रहे हैं। इस पर अगर कोई और अपडेट आती है तो हम आपको ज़रूर देंगे। देखते रहिए UPTak. नमस्कार।